मैं आज आप लोग के साथ फरूट कस्टर्ड ट्रैफल की रेस्पी शेयर कर रही हूं और अमिद करते हूं आप लोग को पसंद आएगी तो चले बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने 1.5 लिटर दूद लिया है और 6 टेबल स्पून कस्टर्ड को मैंने दूद में हाल करके जब दूद में एक उबाल आज आजए तो मैं इसमें डाल देंगे और इसको हम करेंगे अच्छी तरह से मेक्स तांके इसमें लांब्स बग्यार ना बने और इसको आप स्लो आज पे तक तो आप में इसका चूला इस वकत बंद कर दूँगी क्योंकि हम इस तरह कर चाहिए और थंडा करेंगे और मुझे चाहि데 कुछ बिसक्तों का चूरा जो कर दो टोर मेने बना लिए और बिसकट के एक डिप करके एक सर्विंग ठ्रे में क्योंकि अगर आप केक का बना चाल तो नीचे केक भी रख सकते हैं लेकिन मैं बिसकुट का बनाओंगी क्योंकि मेरी बच्चों को बिसकुट का पसांद है तो मैंने सारे बिसकुट को दूद में डिप करके रख दिया है और कस्टर जो के हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है दो गेंटे बना के मैंने पहले रख दिया था और एक लेरा में कस्टर की लगाएंगे और इसके बाद जो भी फ्रूट आपको पसांद है जो भी फ्रूट अवेलेबल है वह सारा फ्रूट काट का है आम इसके उपर डालेंगे जरूरी नहीं है के हार किसम का फ्रूट और जो भी अवेलेबल हो गार में वह ही आम इसको यूज कर सकते हैं और इसके बाद दबारा इसके तैल लगाएंगे कस्टड की तो इसके बाद मैं जो कस्टड है थोड़ा थोड़ा इसके उपर डालूंगी बहुत ही मज़ेदार अपनी फैमिली के लिए अपने बच्चों के लिए मेरे बच्चों को तो बहुत ही पसंद है यह देखें मैंने एक तैल लगा दिया कस्टड की और इसके बाद यह जो मैंने बिस्कुट को थोड़ा मोटा-मोटा कूटा था यह इसके उपर डाल दूंगी इससे भी अच्छा फ्लेवर आता है आप लोग भी एक दफा बिस्कुट का बना के चेक करना और यह मैंने थोड़ी सी जैली बनाई थी मोगर यह अभी इतना सेट नहीं हुई तो एक स्टोबरी की है और एक लेमन की है तो अच्छी तर यह सेट नहीं हुई तो फिर मुझे की लेर लगाएंगे क्योंके जैली को हम जब भी बनाई तो रात को बनाना चाहिए रात को बना के रख देना चाहिए पर मैंने ना एक गंटा पहले बनाई थी तो मैंने लिए 300 ग्राम क्रीम यह क्रीम है और इसको मैं अच्छी तरह से मदद से विप कर लोंगी और इसके ऊ चाहिए बिसक्ट से करें जिस से भी करें तो आई होब कि आपको मेरी रेस्पी उपसान दाएगी बहुत जल्दी और चंद मिंटू में बन जाने वाला यह मिठा है तो एद थी तो मैंने सोचा के चलो एद के लिए रेस्पी बना लेती हूं और रेस्पी भी साथ में बना तो आप लोग भी अपनी तरफ अपने गार में जरूर ट्राई कीजिएगा यह देखें इसकी फाइनल लुक माशाला बोती अच्छा बनाया हमारा कस्टर ट्रैफिल तो मेरे तरफ से अल्ला हाफीज दौाओं में जरूर याद रखना जब भी दौा करें तो अपने बैन ब क्या गृली अपले के एखिली और गली अपनी Nord